तो यदि आप एक बिजनेस करते हैं और यदि आपने उस बिजनेस को Startup India के अंदर registration करा दिया तो आप विश्वास नहीं मानेंगे आपके बिजनेस को कितने सारे पंख लग सकते हैं, आपको उसके कितने बेनिफिट्स हो सकते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बेनिफिट्स की बात नहीं कर रहे, आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि क्या हम एलिजिबल हैं Startup India में registration कराने के लिए। दोस्तों, हमारे इस वीडियो को अंत तक देखिए और जानिए कि क्या आपका बिजनेस Startup India के अंदर registration पा सकता है। तो दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आपको अपडेट्स रेगुलर मिलते रहें। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्या आप एलिजिबल हैं। दोस्तों, अगर आप इंडिविजुअल पर्सन हैं तो आप एलिजिबल नहीं हैं, यानी कि आप अपना स्टार्टअप के अंदर registration नहीं करा सकते। तो स्टार्टअप registration इंडिविजुअल पर्सन के लिए नहीं है, एक इंडिविजुअल व्यक्ति अपना स्टार्टअप के अंदर registration नहीं करा सकता। इसी प्रकार यदि आपने एक प्रोप्राइटरशिप फर्म अपनी बना रखी है तो वो भी Startup India के अंदर अपना registration नहीं करा सकता। तो Startup India registration इंडिविजुअल और प्रोप्राइटर के लिए नहीं है। इसी प्रकार यदि आपकी ओपीसी है, यानी वन पर्सन कंपनी है, तो भी आप Startup India के अंदर अपना registration नहीं करा सकते। बेसिकली दोस्तों, इसका पर्पज ये है कि चाहे वो इंडिविजुअल है या प्रोप्राइटरशिप फर्म है या वो ओपीसी है, वो एक व्यक्ति की होती है। और Startup India का कॉन्सेप्ट है कि ये थोड़ा बड़े लेवल पे बिजनेस को किया जाए। इसी प्रकार से यदि आप ट्रस्ट चलाते हैं तो आप registration नहीं ले सकते। आपकी अपनी सोसाइटी है तो आप स्टार्टअप में registration नहीं करा सकते। और यदि आपकी Partnership Firm है अनरजिस्टर्ड, यानी कि जो सिंपल सौ रुपए के स्टैम्प पेपर पर आप Partnership Firm अगर आप बना लेते हैं, उस केस में भी आप Startup India के अंदर अपना registration नहीं करा सकते। तो फ्रेंड्स, ये तो बात हुई कि कौन-कौन व्यक्ति Startup India में registration नहीं करा सकते हैं। तो अब हम ये जानेंगे कि Startup India में अल्टीमेटली registration कौन करा सकता है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की। दोस्तों, यदि आपकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो वह Startup India के अंदर अपना registration करा सकती है। इसी प्रकार यदि आपकी लिमिटेड लायबिलिटी Partnership, जिसे हम एलएलपी भी बोलते हैं, तो अगर आपकी एलएलपी रजिस्टर्ड है तो वो भी Startup India के अंदर अपना registration करा सकती है। और यदि आपकी Partnership Firm है लेकिन Partnership Firm रजिस्टर्ड है रजिस्ट्रार कार्यालय में, तो आप Startup India के लिए एलिजिबल हैं। अगर Partnership Firm, जैसे कि हमने आपसे पहले भी बात की थी कि Partnership Firm यदि सिंपल सौ रुपए के स्टैम्प पेपर पे अनरजिस्टर्ड है तो नहीं आप एलिजिबल हैं, लेकिन यदि आपने रजिस्टर्ड Partnership Firm बना रखी है तो उस केस में आप Startup India के अंदर registration करा सकते हैं। दोस्तों, इस प्रकार ये तीन तरह की कंपनियाँ, तीन तरह की फर्में अपना Startup India के अंदर registration करा सकती हैं। अब क्वेश्चन उठता है कि क्या सभी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी या एलएलपी या रजिस्टर्ड Partnership Firm Startup India के अंदर अपना registration करा सकते हैं? तो दोस्तों वहाँ पर भी कुछ conditions हैं। Conditions क्या हैं? पहली कंडीशन है कि it should be registered on और आफ्टर फर्स्ट अप्रैल 2016। जी हाँ दोस्तों, आपकी चाहे वो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है या वो एलएलपी है या वो Partnership Firm है, वो 1 अप्रैल 2016 के बाद registered होनी चाहिए। उससे पहले यदि आपकी कंपनी registered है तो Startup India के अंदर उसका registration नहीं हो सकता। नेक्स्ट है turnover should not be more than 100 crore. जी हाँ दोस्तों, आपकी कंपनी का टर्नओवर 100 करोड़ रुपए से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट उनको प्रमोट 100 करोड़ से ऊपर की कंपनी को प्रमोट नहीं करना चाहती। बेसिकली Startup India का पर्पज ये है कि जो नई कंपनी आ रही है, जो यूनिक आइडियाज के साथ कंपनी आ रही है, उनको प्रमोट किया जाए। नेक्स्ट है वर्किंग टुवर्ड्स इनोवेशन, डेवलपमेंट और इंप्रूवमेंट ऑफ प्रोडक्ट्स और प्रोसेस और सर्विसेज। दोस्तों ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है। जी हाँ दोस्तों, फर्स्ट और सेकंड कंडीशन तो जो भी नई कंपनी आज की डेट में registered हो रही है वो फुलफिल कर देगी। आज की डेट में यदि कोई कंपनी registered हो रही है तो ऑब्वियस सी बात है कि फर्स्ट अप्रैल 2016 के बाद वो registered है तो वो एलिजिबल है। उसका टर्नओवर अभी स्टार्ट भी नहीं हुआ या अभी स्टार्ट होने वाला है तो 100 करोड़ से ऑब्वियसली कम होगा, तो वो भी एलिजिबल है। लेकिन थर्ड कंडीशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, आप जो भी बिजनेस कर रहे हैं Startup India में registration के लिए आपको बताना पड़ेगा कि जो आपका बिजनेस है वो कुछ नया इनोवेशन क्रिएट कर रहा है या वो कुछ नया डेवलपमेंट लेकर के आने वाला है, किसी प्रोडक्ट्स के अंदर, किसी प्रोसेस के अंदर, किसी सर्विसेज के अंदर। फॉर एग्जाम्पल कि पहले एलसीडी चला करते थे, उसके बाद एलईडी आए, क्या हुआ? प्रोडक्ट में इंप्रूवमेंट आई, आपने कुछ ऐसी चीज लेकर के आए जो पहले से बेटर थी। तो ऐसा नहीं कि आपने पैकिंग रिपैकिंग का बिजनेस कर दिया कि आप अपने पीछे से कोई प्रोडक्ट खरीदा, उसको आपने रीपैक कर दिया और कह दिया कि सब मैंने तो आपको एक नया प्रोडक्ट तैयार किया है, नया इनोवेशन कर दिया। वो इनोवेशन या डेवलपमेंट नहीं है। आपको कुछ ऐसा देना होगा जो थोड़ा यूनिक लगे, कुछ लगे कि हाँ आपने कुछ अलग हटके कर रहे हैं, जिससे क्या कहते हैं उस प्रोडक्ट की, उस सर्विसेज की, उस प्रोसेस की इंप्रूवमेंट हो रही है, उसमें कोई डेवलपमेंट हो रहा है। और दोस्तों इसी केस में एक अगला जो है वो है business model may have high potential of employment generation of wealth creation. जी हाँ दोस्तों, अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो आपका बिजनेस एम्प्लॉयमेंट जनरेशन वाला होना चाहिए। कुछ इस तरह का होना चाहिए जिससे कि लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिले, लोगों की वेल्थ क्रिएशन हो, आपकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को वो पूरा करे। तो दोस्तों, ये जो जो लास्ट की कंडीशंस हैं, ये बहुत क्रूशियल कंडीशंस हैं। Startup India में registration कराना बहुत आसान है, एप्लीकेशन फाइलिंग बहुत आसान प्रोसेस है, लेकिन उसको अप्रूवल तभी मिलती है जबकि आपकी लास्ट की दो कंडीशंस को आप फुलफिल करते हैं। अगर आप Startup India में registration कराना चाहते हैं तो सबसे बेटर है कि आप पहले ये डिसाइड कीजिए कि आपके बिजनेस में ऐसा क्या है जो औरों से अलग हट करके है। ये डिसाइड कीजिए कि आपके बिजनेस के अंदर ऐसा क्या है जो लोगों को फायदा पहुंचा सकता है, ऐसा क्या है जो सोशली लोगों का वेलफेयर कर सकता है। दोस्तों, यदि आपके बिजनेस आइडियाज में, यदि आपके बिजनेस के अंदर ऐसा कुछ है तो ऑब्वियसली आपको Startup India के अंदर बहुत आसानी से registration मिल जाएगा। लेकिन यदि आप चाहते हैं कि मैं ट्रेडिंग करता हूं, मेरी ट्रेडिंग की कंपनी है, मुझे Startup India में registration मिल जाए, तो कोई यूनिक प्रोडक्ट नहीं है, वो कोई नया इनोवेशन नहीं है। यदि आप पैकिंग रिपैकिंग करते हो, it is not an innovation, it is not an development. तो दोस्तों, आप अपने कंपनी के ऑब्जेक्ट्स को देखें, उसमें से ढूंढ के निकालिए उन चीजों को जो आपके बिजनेस को ये क्रिएट कर सकें, जो गवर्नमेंट के सामने ये क्रिएट कर सकें कि हाँ जी, हम कुछ नया इनोवेट करके लेके आ रहे हैं, या हमारे इस बिजनेस को करने से इस कंपनी के थ्रू नया डेवलपमेंट होगा, एम्प्लॉयमेंट का जनरेशन भी हो सकता है, या वेल्थ का क्रिएशन हो सकता है लोगों के बीच में। तो दोस्तों, यदि वो आप इन सभी कंडीशन को फुलफिल कर सकते हैं तो आप इजीली Startup India के अंदर अपना registration करा सकते हैं। दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।